Hello guys, welcome to the new video of market analysis. तो गाइस, जैसा कि हमने कल मार्केट के बारे में बात किया था अपने एनालिसिस वीडियो में कि हो सकता है कल मार्केट साइडवेज रहे और अगर मोमेंटम मिलता है तो बहुत ही केयरफुली मार्केट में अपन को पार्टिसिपेट करना है। तो जिन लोगों ने भी वीडियो नहीं देखा गाइस, वो उनसे रिक्वेस्टेड है कि जाके एक बार वीडियो देख लो, आप भी कुछ सीखने को ज़रूर मिलेगा। और ऐसे हम लोग ने मार्केट एनालिसिस का कुछ सीरीज़ स्टार्ट किया है, तो हो सके तो आप पार्टिसिपेट करो, आपको मार्केट के एनालिसिस अगला मूव के बारे में पता चल सकता है क्या होने वाला है और क्या नहीं होने वाला है। तो जैसा कि हमने बात किया था कि मार्केट इक्कीस हज़ार के ऊपर टिकने का हल्का सा रिस्की लग रहा है, क्योंकि मार्केट में वोलेटिलिटी तो ज़्यादा है। और एक और ख़ास बात है कि nifty50 में मूवमेंट बहुत ज़्यादा हो रहा है, बट जो अपने जो टॉप stocks होते हैं रिलायंस, टाटा वगैरह वगैरह, उस समय अभी भी मूवमेंट्स वगैरह नहीं आए हैं। और जो अभी Nifty में हम लोग को मूवमेंट्स दिख रहे हैं जो इंडेक्स में, वो मेनली मिड कैप और स्मॉल कैप्स इंडेक्स की वजह से आ रहे हैं, जो कि स्मॉल कैप्स वगैरह जो सेक्टर है उनका स्टॉक जो अभी बहुत अच्छा रन पे चल रहा है। That's why Nifty में एक बुल रन आया हुआ है, जो कि टिकाऊ तो है बट हाँ सस्टेनेबल है कि नहीं है ट्वेंटी वन थाउजेंड लेवल के ऊपर, वो आपको मार्केट में बने रहोगे तो पता चलेगा। तो गाइस, जैसा कि हमने मार्केट में बात किया था आ, इससे पहले वाले वीडियो में कि मार्केट क्या आ, अभी साइडवेज रहने वाला है, क्या इक्कीस हज़ार के ऊपर जाने वाला है या उससे फॉल कर जाएगा, नीचे गिरेगा मार्केट। तो गाइस, जैसा कि आज आपने देखा ही होगा मार्केट में, आ, आपने अगर पार्टिसिपेट किया होगा तो मार्केट ऐसे तो साइडवेज था, पर मैंने बोला था गैप अप खुलेगा तो रिटेस्ट पे एंट्री बनाना। तो यहाँ से गैप अप मार्केट ने अच्छा खोला और साथ ही एक बार ऊपर गया और एक बार रिटेस्ट किया। मार्केट ने जिसने भी एंट्री नहीं बनाया था उस सबको एंट्री बनाने का चांस दिया और ऊपर साइड गया। तो जैसा कि हमने बताया भी था अपने वीडियो में कि एक बार रिटेस्ट करें मार्केट तभी अपना एंट्री बनाना। तो जैसे कि यहाँ पर मार्केट ने आपको एंट्री दिया, ठीक है, रिटेस्ट पे, और ऊपर गया और अच्छा खासा ऊपर इक्कीस हज़ार के लेवल के पास पहुंचा मार्केट, बट ज़्यादा देर सस्टेन नहीं कर पाया। जैसा कि देख सकते हो, जैसे ही इक्कीस हज़ार को हिट किया उसके बाद डोजी, इनगल्फिंग कैंडल, बहुत सारे कैंडल बनने लगे जो कि मार्केट को ऊपर टिकने का, सस्टेन करने का साइन नहीं दे रहा था। इससे क्लियरली इंडिकेशन मिला था कि मार्केट फॉल कर सकता है और ऐसे ही मार्केट में हुआ भी। अगर आप अगर चार्ट पैटर्न और आ, आप प्राइस एक्शन देखते हो तो आपको गाइस देखने में यहाँ पर साफ साफ दिख रहा हो कि कहीं ना कहीं आप यहाँ पर एक देखोगे तो ट्रायंगुलर पैटर्न भी दिख रहा है आपको मार्केट में, जो कि आपको पता है कि यहाँ से अगर ब्रेकडाउन होता है तो मार्केट एक बार फॉल करता है। तो गाइस कहीं ना कहीं आपको यहाँ पर देख सकते हो आप एक ट्रायंगल पैटर्न दिखता है कि जैसे कि इसमें होता है रेंज बाउंड, यहाँ पर मार्केट होता है और इसका या तो ब्रेकआउट देगा तो यहाँ पर रिटेस्ट करके ऊपर, अगर ब्रेकआउट होता है तो रिटेस्ट करके नीचे। तो जैसा कि मार्केट ने यहाँ से हम लोग को ब्रेकडाउन दिया एक अच्छा खासा कैंडल के साथ, और यहाँ से मार्केट अपना पुराना जो सपोर्ट था मार्केट का, ठीक है, प्रीवियस रेजिस्टेंस था, उसको आया, सपोर्ट को टच किया, अपना सपोर्ट लिया मार्केट, यहाँ से वापस एक बार रैली देने का ट्राई किया, बट ज़्यादा सस्टेनेबल नहीं था क्योंकि इक्कीस हज़ार का लेवल ऊपर ही था जस्ट, और यहाँ से बहुत सारा शॉर्ट किया जा रहा था माल को, that's why market ऊपर टिक नहीं पा रहा था।
तो जैसा कि यहाँ पर देख सकते हो अपना सपोर्ट पर आया मार्केट, यहाँ से एग्जैक्टली सपोर्ट लिया और ऊपर साइड गया। यहाँ पर फिर से एक और प्राइस एक्शन देखने के लिए मिला इस मार्केट में, जैसे यहाँ पर भी देख सकते फॉलन फ्लैग टाइप का इसका ब्रेकआउट हुआ, बट वो ज़्यादा देर सस्टेन नहीं कर पाया और वहाँ से फिर वापस से फॉल हो गया मार्केट, ठीक है। तो जैसे ही अगर आप देखोगे प्राइस एक्शन तो देखो गाइस यहाँ से फ्लैग, फ्लैग पैटर्न का ब्रेकआउट हुआ, ठीक है। यहाँ से काइंड ऑफ एम पैटर्न बनाया मार्केट और इसका ये जो नेकलाइन होता है यहाँ पर ब्रेकआउट दिया, यहाँ रिटेस्ट किया और रिटेस्ट के बाद वापस से मार्केट अपना पुराना दोनों सपोर्ट को तोड़ते हुए नीचे आ गया अपना तीसरा पुराना सपोर्ट के पास। ऐसे तो एक्सपेक्टेड नहीं था मार्केट में कि इतना ज़्यादा फॉल आ सकता है या इतना ज़्यादा वोटैलिटी रह सकता है, बट फिर भी मार्केट ने इतना ज़्यादा वोटैलिटी दिखाया, मूवमेंट दिखाया, ठीक है। फ्राइडे का डे था, इतना एक्सपेक्टेड नहीं था, बट जो भी है गाइस मार्केट है, इसको कोई भी प्रिडिक्ट नहीं कर पाया, बट एक परसेंटेज का प्रिडिक्शन लगा सकते हैं हम लोग, जैसे कि हमने बताया था। और, और गाइस जिसको भी यहाँ से अपना सीखना है मार्केट का कैसे यहाँ से ट्रेंड चेंज हुआ, ठीक है, मार्केट ने कैसे यहाँ से ट्रेंड चेंज किया, यहाँ, यहाँ से अगर इस टाइप का अगर आपको सीखना है तो हमने अपने वीडियो में ऑलरेडी पहले ही सिखा रखा है कि आप कैसे पहले ही इंडिकेशन देता है मार्केट आपको कि ट्रेंड चेंज होने वाला है, तो आपको वो वीडियो आपको इस ट्रेडिंग सेक्ट में मिल जाएगा, ठीक है, ट्रेडिंग इंटरडे ट्रेडिंग स्ट्रैटेजी वाले में, ठीक है। आप जाके ज़रूर चेकआउट करें वीडियो और वहाँ से आप सीख सकते हो कैसे ट्रेंड रिवर्सल होता है उसको पहले से पहचानने का, ठीक है। तो गाइस जैसे कि देख सकते हो यहाँ पर एक फ्लैग का पैटर्न का ब्रेकआउट हुआ, ठीक है। यहाँ से एम पैटर्न भी आपको दिख रहा होगा गाइस मार्केट में कहीं ना कहीं बन रहा है, फ्लैग का पैटर्न बना, यहाँ से एम बना, यहाँ से आपको एक बार रिटेस्ट का एंट्री दिया, मार्केट में वापस से फॉल आया, अच्छा खासा फॉल आया गाइस। यहाँ एक्सपेक्टेड नहीं था कि इस रेजिस्टेंस को, इस सपोर्ट को मार्केट तोड़ देगा, बट हाँ यहाँ से मार्केट ने ऐसा करा और हम लोग को एक्सेप्ट करना पड़ेगा इस चीज़ को, ठीक है। मार्केट आगे कोई टिक नहीं सकता है, बट देखो उसके बाद अपना जो पुराना सपोर्ट को मैं अगर एक्सटेंड करूँ तो देख सकते हो गाइस पुराना सपोर्ट जो था अभी भी मार्केट में हल्का हल्का काम कर रहा था, क्योंकि मार्केट अपना जो पुराना पुराना सपोर्ट यहाँ पर भी रिटेस्ट दिया, वापस इधर भी रिटेस्ट आया, मार्केट बार बार यहाँ से मतलब एक शार्प फॉलिंग नहीं दे रहा था, जैसा कि मोमेंटम यहाँ से जो फॉल होते हुए मिला था वो यहाँ से फॉल होते हुए उतना नहीं मिल रहा था, बट हाँ बड़ा बड़ा कैंडल था तो इससे साफ साफ इंडिकेशन मिल रहा था कि ट्रेंड का जो एग्जॉशन का टाइम आ गया। एग्जॉशन मतलब, मतलब ट्रेंड का मतलब जो ख़त्म होने का टाइम आ गया। क्यों कि जो हमेशा जहाँ जहाँ भी बड़ा बड़ा कैंडल बनेगा ना गाइस, एक बार लंबे ट्रेंड के बाद अगर एक बड़ा कैंडल आपको दिखता है इनगल्फिंग, तो वहाँ पर आप गाइस सावधान हो जाओ, क्योंकि वो एक ट्रेंड का एंडिंग का साइन होता है, ठीक है, कि ट्रेंड वहाँ से रिवर्स होने वाला है या एंड होने वाला है, उसके लिए वो बड़ा कैंडल होता है जो कि एक रिटेल्स की वजह से बनता है। वहाँ पर कोई भी इंस्टीट्यूशनल बाइंग नहीं होता, वहाँ बस रिटेलिंग बाइंग होता है, ठीक है। तो जैसे फिर यहाँ पर अपना मार्केट फॉल करके आया और बॉटम पर आकर अपना पुराना सपोर्ट पे जो कि आपका बीस हज़ार 850 के अराउंड हमने दिया भी था, था आपको कि इंपॉर्टेंट सपोर्ट रहेगा ये मार्केट में। इस पर आकर मार्केट ने हल्का सा होल्ड किया, यहाँ पर एक स्पिनिंग बॉटम बनाया मार्केट और एक रैली वापस अपसाइड के लिए दिया। जिसने भी पार्टिसिपेट नहीं किया होगा इस रैली पे उसको फिर से मार्केट ने यहाँ पर अपने पुराने सपोर्ट, मतलब अब जो सपोर्ट था वो रेजिस्टेंस पे आके एक रिटेस्ट दिया, काइंड ऑफ रिटेस्ट, और एक अच्छा खासा फिर से पॉलन फ्लैग बनाते हुए मार्केट अपना बुल रन दिखाया, ठीक है। ये देख सकते हो गाइस, अगर यहाँ पर मैं लाइन लगाऊँ तो यहाँ से क्लियरली एक इंडिकेशन था कि ये मार्केट अब अप ट्रेंड में जाने वाला है, जो कि आपको पता करना हो तो आप देख सकते हो, क्योंकि मार्केट हमेशा जब फॉल करेगा, ठीक है, और जब मार्केट को रिवर्स होना होगा ना तो वो इस चीज़ के 50% के ऊपर जाना लगेगा, ठीक है। मार्केट अगर कंटिन्यू करना है ट्रेंड को तो इसको 50% के आसपास से अपना वापस से फॉल करना चाहिए था, बट यहाँ पर गाइस फॉल ना करके मार्केट इस 50% के ऊपर जा गया और अपने पुराने सपोर्ट जो रेजिस्टेंस बन चुका था वहाँ पर होल्ड किया, वहाँ से वापस से रैली दिया और वापस यहाँ पर होल्ड किया, फिर उसके बाद वापस से रैली दे के एक अच्छा खासा पॉलन फ्लैग बना के एंड हो गया आज का ट्रेडिंग सेशन। तो मज़ेदार तो था बट रिस्की भी था उतना ही वोलेटिलिटी के साथ मार्केट में। तो अब देखा जाए तो जो मंडे मार्केट होने वाला है, क्योंकि अब फ्राइडे आज तो था और सैटरडे संडे अपना मार्केट जो है क्लोज रहने वाला होता है, ठीक है, तो उसमें क्या हो सकता है। तो उससे पहले गाइज क्या करते हैं ना, अपन चलते हैं डे वन के टाइम फ्रेम पे और देखते हैं मार्केट में हुआ क्या एग्जैक्टली। तो जैसे ही अपन डे वन के टाइम फ्रेम पे पहुँचेंगे, यहाँ से मैं इस चीज़ को हटा लेता हूँ, थोड़ा सा क्लियर कर लूँ ताकि मैं आपको बता पाऊँ अच्छे से। तो गाइस जैसे ही मैं इस सब चीज़ को क्लियर करता हूँ अपने, ठीक है, तो आप देख सकते हो मार्केट में हमने कल ही बताया था कि कैंडल्स कुछ खास नहीं बन रहे, एक स्ट्रॉन्ग बाइंग या स्ट्रॉन्ग इक्कीस हज़ार को तोड़ के ऊपर सस्टेन करने का लेवल नहीं बन सकता गाइस, क्योंकि अभी जो यहाँ पर टॉप पर आके ये जो मार्केट ने कैंडल्स बनाना स्टार्ट किया ना गाइस, ये थोड़ा सा नेगेटिव साइन दिखाता है, बट मार्केट है गाइस ओवरऑल कुछ भी नहीं कर सकता, क्योंकि यहाँ पर भी आपका नेगेटिव कैंडल्स दिखाया था बट एक हुआ बाइंग। बट यहाँ पर देखो एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट पर आकर मार्केट कंटिन्यूसली तीन दिन से होल्ड कर रहा है और कहीं मूवमेंट खास हो नहीं रहा है, ठीक है, यहाँ से हो रहा है। इसका एक ब्रेकआउट अगर हो सकता है कैंडल कंटिन्यूसली भी कुछ दिन इसी रेंज में रहे, या तो इसका ब्रेकआउट देखने के लिए मिलेगा तो गाइस आपको पता ही है रिटेस्ट पे हमेशा एंट्री बनाना, या ब्रेकडाउन होगा तो आपको इस लेवल का भी तोड़ने का वेट करना, जो कि बीस हज़ार सात सौ है, उसके बाद ही एक मार्केट में हल्का हो सकता है तो फॉल आए, ठीक है गाइस। बट अभी तो मार्केट को देख के नहीं लगता कि उतना बड़ा फॉल आने वाला है, बिकॉज अभी इलेक्शन का टाइम भी है और जो अपना बीजेपी गवर्नमेंट है वो वोटिंग जीत भी रहा है हर जगह इलेक्शन, तो आ, इसका इम्पैक्ट भी मार्केट में गाइस पड़ता है न्यूज़ वगैरह का, तो उस सब का भी ध्यान दिया करो हल्का बहुत। अगर आप 15 मिनट का चार्ट अगर अपने लगाएं तो देख सकते हो मार्केट एक कंटिन्यूसली अप ट्रेंड में था और फिर अभी आकर हल्का सा साइडवेज हो चुका है, जैसे कि आप देख सकते हो। यहाँ से मार्केट एक अच्छा खासा अप ट्रेंड में तो चल रहा था कुछ दिन से, बट अभी के कुछ ट्रेडिंग सेशन में मार्केट ने उतना कुछ खास मूवमेंट नहीं दिया है, जैसे कि हम लोगों ने सोचा भी था उतना खास मूवमेंट मिल भी नहीं सकता था, ठीक है, क्योंकि एक ऑलरेडी टॉप पर आ चुका था मार्केट। अगर आपको देखा हूँ मैं, अगर यहाँ से आप अगर एक देखो अब टू आवर्स का चार्ट देखोगे ना गाइस, आपको दिख रहा होगा कहीं ना कहीं मार्केट में अभी भी थोड़ा सा नेगेटिव बना हुआ है इमेज, ठीक है, क्योंकि अभी मार्केट को इसके ऊपर सस्टेन करना पड़ेगा तभी आपको मतलब इक्कीस हज़ार के आसपास फिर से वापस मार्केट आएगा, होल्ड करेगा कुछ दिन और तब उसका ब्रेकआउट दिखाएगा, तब वो एक जेन्युइन ब्रेकआउट हो सकता है। बट अभी मार्केट में सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस गेम चल रहा है, जो कि मार्केट वापस से सपोर्ट और सपोर्ट से रेजिस्टेंस घूमने वाला भी कुछ दिन तक, तो ज़्यादा पार्टिसिपेट मत करना मार्केट से, हो सकता है तभी थोड़ा सा दूर बनाना जब तक आपको कोई अच्छा लेवल पर ब्रेकआउट, जैसे कि इस लेवल का ब्रेकआउट या इस लेवल का ब्रेकडाउन ना दिखे। मार्केट में अभी साइडवेज नहीं आएगा, जिसको साइडवेज रेंज में ट्रेड करने आता वही पार्टिसिपेट करे, ऐसे जिसका स्मॉल कैपिटल है और ये तो वो सब ट्रेड ना करे, उनका कैपिटल ज़ीरो हो सकता है तुरंत ही वोलेटिलिटी की वजह से मार्केट का। कि देख सकते हो अभी भी रेंज बाउंड मार्केट है और अपना रेजिस्टेंस के पास आके क्लोजिंग दिया है। तो गाइज़ अब जो मंडे को मार्केट होने वाला, अगर मार्केट आपका इस लेवल के अराउंड खुलता है, अगर गैप अप खुला और इस लेवल का रिटेस्ट करता है मार्केट और अगर ऊपर जाने का ट्राई करेगा, तब हम लोग सोच सकते हैं कि हाँ मार्केट अभी थोड़ा सा मतलब ऊपर जाने का मतलब अभी भी पावर है, बट ज़्यादा ऊपर नहीं जा सकता गाइस, क्योंकि अभी बाइंग का उतना भी पावर नहीं दिख रहा है मार्केट में, अभी भी सेल आउट का मार्केट अभी चांस दिखा रहा है। और अगर गैप डाउन खुलता है तो मार्केट को अपने सपोर्ट के पास आने देना और सपोर्ट से वापस जब रेजिस्टेंस के लिए जाएगा तो आप सपोर्ट रेजिस्टेंस खेल सकते हो, ट्रेड ले सकते हो छोटे छोटे क्वांटिटी में। अभी ज़्यादा क्वांटिटी में ट्रेड मत लेना, अभी एक बहुत ही Important level के पास आकर मार्केट रुका हुआ है, तो इस चीज़ का अपना ध्यान रखना, ठीक है। और अगर Important level की बात किया जाए मार्केट में तो अभी भी कोई Important level वैसे है नहीं, बट जो पुराना लेवल्स हमने दिया था वही अभी भी इंपॉर्टेंट काम कर रहा है। और अगर नया लेवल अगर ऐड करना चाहते हो तो मार्केट में अभी एक नया लेवल जो बन रहा है कहीं ना कहीं इस लेवल के अराउंड बन रहा है, जो कि आपका बीस हज़ार नौ सौ के आसपास का लेवल है गाइस। इसको भी अब मार्केट में थोड़ा सा ट्रेड होने टाइम ध्यान रखना, जो कि हमने कल भी अपने वीडियो में बताया था, इस लेवल को इंपॉर्टेंस देना होगा, ठीक है। तो देखना होगा इस मंडे मार्केट को मार्केट क्या करता है, या तो इसका ब्रेकआउट देता है तो एक बार रिटेस्ट होगा तब अपन एंट्री बनाएंगे, अगर इसका ब्रेकडाउन देता है और मार्केट को सपोर्ट के पास आने देना तब ऊपर साइड के लिए जैसा सिचुएशन रहा, या तो नीचे साइड के लिए अपन देखेंगे मार्केट को, ठीक है। तो that's it for now video guys, thank you.